आज डिस्कस करेंगे मल्टी प्लेट क्लच के बारे में। मल्टी प्लेट क्लच क्या होता है और ये कैसे काम करता है। मल्टी का मतलब है कि दो से दो या दो से ज़्यादा प्लेट्स। अगर दो या दो से ज़्यादा क्लच प्लेट हम यूज़ कर रहे हैं तो उसको बोलेंगे मल्टी प्लेट क्लच। तो मल्टी प्लेट क्लच के अंदर क्या है, काफ़ी सारी प्लेट्स होती हैं ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा टॉर्क को ट्रांसफ़र कर सकें। क्लच क्या होता है? क्लच होता है इंजन की पावर को जो गियर बॉक्स तक अंगेज करता है या फिर डिसअंगेज करता है। मीन्स इंजन पावर को गियर बॉक्स पे रिक्वायरमेंट पे देता है या फिर उसको नहीं देता। दोनों काम करता है, अंगेज करने का इंजन पावर को गियर बॉक्स के साथ या डिसअंगेज करने का। तो क्लच क्या करता है, अंगेज और डिसअंगेज में काम आता है पावर ट्रांसमिशन में। तो ये फिगर है मल्टी प्लेट क्लच की। तो इसके अंदर क्या-क्या पार्ट हैं वो देखते हैं। यह है इनपुट शाफ्ट। इनपुट शाफ्ट जो है वो इंजन से कनेक्ट होती है, इंजन की क्रैंक शाफ्ट से कनेक्ट होती है। ये डायरेक्टली इंजन से पावर लेती है। ये जो इनपुट शाफ्ट है ये कनेक्ट होती है फ्लाई व्हील के साथ। तो जब ये रोटेट करेगी तो फ्लाई व्हील भी इसके साथ रोटेट करेगा। जो फ्लाई व्हील है वो हमारा इस तरह का होता है। इसके ऊपर टीथ कटे होते हैं, ये टीथ हैं। ये हमारे टीथ क्यों कटे होते हैं फ्लाई व्हील के ऊपर? ताकि ये एक पिनियन से कनेक्ट हो सके। एक ये स्मॉल पिनियन से कनेक्ट होता है, उसके ऊपर भी टीथ कटे होते हैं। ये पिनियन हमारा होता है सेल्फ स्टार्टिंग के लिए। जैसे ही हम की को की होल में डाल के ऑन करते हैं तो सेल्फ जो होती है ये पिनियन को रोटेट करती है, और ये पिनियन जो बैटरी से ऑपरेटेड होता है ये सारा सिस्टम, तो पिनियन रोटेट करेगा तो फ्लाई व्हील को रोटेट करेंगे, और फ्लाई व्हील रोटेट होगा तो इंजन को स्टार्ट कर देगा। एक बार इंजन स्टार्ट हो गया तो वो फ्यूल की पावर को यूज़ करेगा रोटेशन के लिए। तो इसलिए टीथ कटे होते हैं ताकि सेल्फ स्टार्टिंग में हेल्प हो सके। तो ये है फ्लाई व्हील, इस तरह का होता है, सर्कुलर डिस्क और उसके ऊपर टीथ कटे होते हैं। उसके बाद है क्लच प्लेट्स। अब यहाँ पे देखिए, ये है क्लच प्लेट, ये है फर्स्ट क्लच प्लेट, ये है सेकंड क्लच प्लेट और ये थर्ड क्लच प्लेट। तो इसके अंदर तीन क्लच प्लेट्स हमने यूज़ की हैं। तो यह है मल्टी प्लेट क्लच, इसलिए इसको नाम दिया गया है। जो ये क्लच प्लेट हो, होती हैं वो किस तरह की होती हैं, इस तरह की, इस तरह की क्लच प्लेट होती हैं, सर्कुलर डिस्क होती हैं और उसके ऊपर यहाँ पे फ्रिक्शन लाइनिंग होती है। ये फ्रिक्शन लाइनिंग जो ये दिखाई गई है।
ये फ्रिक्शन लाइनिंग है, दोनों तरफ होती है ताकि फ्लाई व्हील के साथ इजीली कनेक्ट हो सके। और दूसरी तरफ से इन दोनों के बीच में जो क्लच प्लेट्स हैं ये होती है सेपरेटर प्लेट, इसको हम बोलते हैं सेपरेटर प्लेट, जो अलग करती है एक क्लच प्लेट को दूसरी क्लच प्लेट से। ये सेपरेटर प्लेट लगभग स्टील की बनी होती हैं, लेकिन कई क्लचेस के अंदर ये कास्ट आयरन की भी बनी हो सकती हैं। तो कोई भी मटेरियल हम अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट यूज़ कर सकते हैं, कास्ट आयरन भी यूज़ कर सकते हैं और स्टील प्लेट्स भी यूज़ कर सकते हैं। ये भी सर्कुलर डिस्क टाइप होती हैं। तो क्लच, क्लच प्लेट है इस तरह की होती है, उसके साइडों में फ्रिक्शन लाइनिंग होती है। ये जो फ्रिक्शन लाइनिंग है ये किस चीज़ की बनी होती है? ये एस्बेस्टोस की बनी हो सकती है या कोई भी मटेरियल आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेनली एस्बेस्टोस हम यूज़ करते हैं इसकी फ्रिक्शन लाइनिंग के लिए। और इसके बीच में यहाँ पे स्प्रिंग लगे होते हैं। ये स्प्रिंग किस काम आते हैं? जो डैम्पिंग है, जो डैम्प्ड है, जब क्लच प्लेट रोटेट करेगी तो उसको एब्जॉर्ब करने के काम आती है डैम्पिंग को। तो स्प्रिंग का भी एक इम्पोर्टेंट फंक्शन होता है। तो क्लच प्लेट हमारे पास तीन हैं और इनके बीच में लगी है सेपरेटर प्लेट, जो इनको क्लच प्लेट्स को एक दूसरे से अलग करती है। तो उसके बाद यहाँ पे लगी है प्रेशर प्लेट। ये है प्रेशर प्लेट, ये है प्रेशर प्लेट। इसको प्रेशर प्लेट क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये जो प्लेट है ये सारी चीज़ों के ऊपर क्लच की जो प्लेट्स हैं और ये प्लेट्स हैं जो सेपरेटर प्लेट हैं, इनके ऊपर प्रेशर बना के रखती है। जब ये प्रेशर बना के रखती है इस तरफ और इस तरफ ये प्रेशर प्लेट, तो ये इससे अंगेज रहता है फ्लाई व्हील के साथ। जब ये प्रेशर बना के रखती है, नॉर्मल कंडीशन में ये प्रेशर प्लेट प्रेशर बना के रखती है और प्रेशर बना, जैसे ही ये प्रेशर बना के रखती है तो ये सारी प्लेट्स यहाँ पे फोर्स लगता है और सारी अंगेज होके फ्लाई व्हील के साथ अंगेज हो जाती हैं। उसके बाद है यहाँ पे ये है डायफ्रागम स्प्रिंग। डायफ्रागम स्प्रिंग, ये जो डायफ्रागम स्प्रिंग है इसका एक इम्पोर्टेंट फंक्शन है। डायफ्रागम स्प्रिंग हमारा इस तरह का होता है, इस तरह का। ये कन्वेक्स शेप का होता है, ऊपर उभरा हुआ होता है, इसके बीच में ये स्लॉट कटे होते हैं। अब ये जो डायफ्रागम स्प्रिंग है ये, और ये है यहाँ पे रिलीज बियरिंग, Release bearing. Release bearing मतलब ये बियरिंग हेल्प करता है, जब हम इसको प्रेस करते हैं तो ये डायफ्राम स्प्रिंग को आगे की तरफ धकेलता है। जैसे ही बीच से ये आगे की तरफ जाता है, लेकिन जो इसके कॉर्नर हैं ये जाते हैं पीछे की तरफ। ये कॉर्नर अटैच हैं प्रेशर प्लेट के साथ, ये भी कॉर्नर अटैच है प्रेशर प्लेट के साथ। जैसे ही ये बीच से आगे की तरफ जाएगा, ये जो कॉर्नर हैं ये पीछे की तरफ जाएंगे, क्योंकि ये बोल्टेड होता है इसके साथ, प्रेशर प्लेट के साथ। तो जैसे ही ये आगे की तरफ जाएगा, ये कॉर्नर पीछे की तरफ जाएंगे, और जैसे ही ये कॉर्नर पीछे की तरफ जाएंगे, ये प्रेशर प्लेट अपना प्रेशर रिलीज कर देगी इन सारी प्लेट से, और जैसे ही प्रेशर रिलीज होगा ये डिसएंगेज हो जाएगा, ये डिसएंगेज हो जाएगा। तो जब हम क्लच लीवर को प्रेस करते हैं तो क्या होता है, प्रेस करते हैं तो हमारी प्रेशर प्लेट पीछे की तरफ जाती है, प्रेशर रिलीज होता है और क्लच डिसएंगेज हो जाता है। लेकिन जब हम पैडल को छोड़ते हैं तो नॉर्मल कंडीशन में मीन्स ये क्या होगा, जब हम रिलीज करेंगे, इसको छोड़ देंगे, तो ये प्रेशर प्लेट दोबारा से इनके ऊपर प्रेशर लगाएगी और ये फ्लाई व्हील के साथ दोबारा से अंगेज हो जाएगा और जो इनपुट शाफ्ट की पावर है वो हमें आउटपुट शाफ्ट पे मिलेगी। ये है आउटपुट शाफ्ट। तो इस तरह से हमारा क्लच काम करता है। ये होती है कवर प्लेट, ये भी फ्लाई व्हील के साथ बोल्टेड होती है, यहाँ से बोल्टेड होती है। तो कवर प्लेट, ये पूरी असेंबली होती है मल्टी प्लेट क्लच की। तो इस तरह से ये काम करता है हमारा मल्टी प्लेट क्लच। तो thank you video देखने के लिए, और ज़्यादा अपडेटेड वीडियोज़ के लिए आप मेरे चैनल लर्न एंड ग्रो पे मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.